इसलिए आशिरवाद के लिए भगवान का सामानी उठा लिया आशिर्वत नहीं पंडी जी शादी करवानी है क्या हुआ मंगल सुत्र पहने से पहले माँ बन गई कैसा समय आ गया है क्यों हो यह लड़के उस गिफ्ट की वज़ा तू ही है ना चीची मैं नहीं हो पंडी जी यह गिफ्ट मेरे सूपर सीनियर का है अच्छा तो इसका कारण मैं तू है कैसा इंसान है मतलब कि मेरी मेरी शादी से एक घंटे पहले मेरी दादी घंटी बजाकर उपर चली गई जाए एक साल के लिए पोस्पॉण हो गई देट्स वाई कुछ रातों में ही मैंने ये कारेकरम कर दिया देट्स वाई शादी पोस्पोन हो गई ये कहकर सबाब का अशिवादे गुरूजी पंडिची पहले शादी करवाईए डिलिवरी हो गई तो शादी से पहले माँ बन गई कहकर रिज़त चली जाएगी अभी इतनी वालेंट्ली है तो सबको सालेंट्ली कैसे कर लिया थोड़ा धीरज रखो डार्लिंग कमीने कहीं के तब तुमने कहां सीख लो और अब धीरज धरने को कह रहे हो पंडिची डिलिवरी होने वाली है शुरू कीजिए चलो ठीक है मंत्रबाद में पहले मंगल सूतर की बात करो यह लड़का भी कब नहीं है मंगल सूतर निकालो अलाव लाव मुझे दो उठाओ अधालिया अधे अरे मोटा हो गया दिमाग नहीं है क्या चलो उठाओ ठाओ ठाने के लिए बदा तो लड़की पूठा देगा उठाने की नमबर का मूर्ख प्राणी है अरे मंगल सूतर चोटी में नहीं गले ने बान पहना नहीं आता चलाए शादी करने मूर्ख वाँ इट्स मेडिकली मिरेक कर शादी कर दिने डिलेवरी कॉंग्रेक्स अरो बपर वैद जी सुनिया वैद जी अगर एक मुझे बौका दें तो दुलहन को अरुंदती नक्षतर दिखा के चला जाओंगा मैं दिखा दीजी मुझे यहां तारे नजर आ रहे हैं अगर ज्यादा बात करोगे तो यह नौबत नहीं आती आज यह लड़की तुझे कहां मिली भाई यह तो बिना गालियों के बात ही नहीं करती होड़ा सहन कर चाहीं भटक गए मैं नहीं भटक सकता यह मेरी जन्दिगी की पहली शादी है लड़की हुई है यह बेटी पैदा हुई है खुशी की बात है अरे क्या कर यह नहीं तुझे मुझे मुझे बेटी हुई है मुझे बेटी हुई है मुझे बेटी हुई है बेटी हुई है मैं देखने जाता हूं लाड़की मा लक्षमी है इसका नाम क्या सोचा है मेरी दादी मा तुछुप कर तुम बोलो मैं शादी तुम ही करवा रही हो तो नांकरन तुम ही करो मधू मधू मती मधू मती फिल्म के सब्सक्राइब करते हैं पता नहीं कैसा ट्रेंड है पार्क में सुहागरात एंबुलेंस में शादी हॉस्पिटल में डेलिवेंटी तुम लोग शास्त्र के अनुसर चलोगे या मोटू की तरह ओम नमस्षिवाए क्या है आज शाम को है हैदराबाद के लिए निकल रहा हूं हां माउनिंग तक पहुंच आँगा ठीक है बाई गाजर का हलवा बनाओ बनाओ रोज कहते हो जब बनाती हूं तब टीवी के सामने बैठकर बेकान की प्रोग्राम देखते हो थोड़ी सी हेल्प भी नहीं करते हो मेरी क्या बढ़बढा रही हो अब मैं रिटायर हो गया हूं ना हमें नहीं मिलेगा क्या रिटार्मेंट तुम्हें क्यों चाहिए नौकरी तो मैंने की है ना आपकी सारी ज़रुरतों को पूरा किया है मैंने आज काल के बुट्टे बुढ़िया भीना कमाल करते हैं हमेशा लड़ते रहते हैं तुमने ही तो बच्चों के लिए जिद की थी तभी तो मैंने तुम्हें बच्चा दिया और उसमें मेरा भी शेयर था अरे शेयर तो मैंने भी किया था मैंने भी तो सिम्हधारी उठाई स्कूल का टिफिन बनाया होमग भी कराया मैंने लाखों खर्च करके उनकी शादी करके उनको ससुराल मैंने बेजा बिना खर्चे क शादी की सारी तैयारी की थी मैंने हर चीज में मैंने हेल्प किया था लेकिन आपने कभी मेरी हेल्प किये क्या शर्म नहीं आती है तुम्हें हर चीज में टांग अलाती रहती हो घर में ठीक से खाना नहीं बनापती हो रहे हाथ का खाना खाकर ही आपने अपनी ये बॉड़ी ये बच्चों ये सब क्या है शेरिंग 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 दादा जी जातने मोग्रे का फूल लेकर जाना ठीक है ठीक है ले जाओंगा ये लोग के साथ घंटो घंटो चैटिंग करने वाला गूगल लफंगा बदबुदार कपड़ों पर सेंट मारकर फिल्म देखने जाने वाला वाच्ट अप लफंगा ट्वीटर लफंगा फेस्बुक क्या कर रहे हो प्रैक्टिस किस लिए अरे बताता हूं लाडली तुम्हारे भाईया के लिए है मुझ फेर कर क्यों जा रही हो भूत की तरह ऐसे देखने के बचाए वो भिंडी काट सकती है ना मुझे डाट नहीं सकती इसलिए बेटी को डाट कर कवर कर रही हो शादी से प पूढ़ों के नरक के मैनेजर हो बूढ़ों का नरक नहीं मा ओल्ड एज होम हाँ जो कुछ भी हो जब मैं प्रेगनन्ट हुए थी तब कहते थे कि लड़की होनी चाहिए लड़की होनी चाहिए तो मुझे लगा कि मेरे पती को तो लड़की बहुत बसंद है बात में पता जो बेटे अपने बुढ़े माता पिता को ओल्ड एज होम में लाकर छोड़ते हैं, उनके प्रती जो गुस्सा है, इसलिए इनको लड़का नहीं चाहिए था, और जब खुद का बेटा पैदा हुआ, तो दूसरे बेटों का गुस्सा मेरे बेटे पर उतारते हो, पापा पहल किसी न किसी बहाने से उसे डाटना ही, आपकी जिंदगी का लक्ष बन गया है बस, अब तुम कुछ भी कर लो, वो तुम्हारे हाथ नहीं आएगा पकड़ा गया बेटी, बैंक का क्लोजिंग टाइम क्या है? छे बज़े येश, कल मैंने उसको पाँच पचपन को बैंक में डिपोजिट करने के लिए अपने हातों से कुछ पैसे दिये थे पाँच मिनिट में वो कैसे डिपोजिट कर सकता है? मा दस मिनिट पहले लाट साब कहां थे पता है सिनेमा हॉल में सिनेमा देख रहे थे अब मैं उसे छोड़ूँगा नहीं अगर पैसे भरने का कैश रिसीट उसने मुझे नहीं दिखाया तो उसके साथ मैं कबड़ी खेलूँगा कबड़ी यह क्या है जो पैसे भरा है उसका बैंक रिसीट चाहिए यह वही है पढ़ना आता है तो पढ़िये नहीं तो मुझे सो रुपे दीजिए मैं पढ़के सुनाती हूँ लगता है पलग में उंगली डाल दी है पापा पैसे बैंक में ही नहीं ATM मशीन में भी डिपॉजिट कर सकते हैं थोड़ा अपडेट हो जाईए क्यूँ ये जब उल्टी पैदा होई थी तो मैंने सोचा था ये फ्यूचर में मेरा ख्याल रखेगी अगर ऐसी बात है तो आपको ओल्डे जूम में डाल दूँगी सही क्या रही है य अपने भाई को फोन करके क्या ऐक क् 240 ले करना तरियानि अरे मचे मैं नहीं खाता हूँ पापा अब यs的 तो लाने को कहा है कबड़ी कबड़ी खे़लें क्या कबड़ी आइ पापावकर मॉश्यक्यकर थेमचर मॉश्यक्य सिर्ब्लेशकर में oss बाएit हर एक प्रॉब्लम का कोई ना कोई सॉल्यूशन होता ही ज़रा लॉजिकली सोचो या फिर अपने पसंद की मौत मर जाओ हां लेकिन तुम्हारी मौत की वज़े से कोई और ना फंसे ऐसा कोई तरीका निकालो मेरा प्रोजेक्ट मैनेचर मुझे हैरेस कर रहा है मुझे मुझे उसके साथ सोना हो गया मुझे वो अनफिट बताकर पिंक स्लिप देकर जॉब से निकाल देगा आज अगर मैं उसके रिसॉड नहीं गई तो कल से ओफिस आने के लिए मना किया है यह सब मेरे पैरंस को पता च कि नहीं करने देंगे पर यह प्रोब्लम तो कॉमन है कुछ समझ नहीं आरा क्या करू करो कॉल करो सूपरवाइजर को तेल हम तो कम यह एंड पिक यू अप प्लोई कोई जानवर लगता है क्या जो पसंद आगया तो उसके साथ मेट करने के लिए ओन करो वाव एट लास्ट यू है टेकन अवंडरफुल डिसीजन कम आण चलो मज़ा करते हैं ए क्या हो गया ए उधर क्या देख रही हो चलो चलते हैं कम आण तेरे साथ सोना पडेगा तू मुझे पेंट स्लिप देगा मैं दिखाती हूँ मैं दिखाती हूँ तुझे पेंट स्लिप क्या होता है मैं दिखाती हूँ तूने लड़कियों को समझ क्या रखा है किसी ने देखा तो नहीं न है जब आप स्ट्रॉंग रहते हो न तो कोई अपका कुछ नहीं भी गाड़ सकता बी ब्रेव एंड बी स्ट्रॉंग थैंक्यू यह एट्स ओके लाट साब हैदरबाद ही जा रहे ना पापा एंजॉय करने के लिए यही लास्ट यह जाओ जाते ही एक लड़की को ढून लेना उसके पीछे पड़ना आगे पीछे घूमना उसे पटा लेना अगे पीछे अरे पैसा देने के लिए मैं बैठा हूँ यहां बस एक फोन करना और मांग लेना मेरी पूरी जिंदगी गिर्वी रख दूँगा तुम्हारे लिए यह बंपर आफर हमारे लिए भी है क्या पापा अरे इस बच्ची की जुबान काफी चलती है इतनी छोटी होकर मेरी बात चलेगा कि मैं ही सही था मेरी वज़े से आपको सरु जुकानी के नौबत कभी नहीं यहां कर दिखता है यह इस बार भी राव ही जीतेगा पिल्कुल यार मैडम ऐसी बात है क्या फर्स डेही बिना नहाया गया इस कमीने को कैसे पता चल गया ऐसी बात नहीं है इससे पंगा लेना स्मेल सुंकर सारा सीक्रेट बता देता है वैसे इस बॉक्स में क्या है बताइए सर बैंगन इतना पसंद है क्या बॉक्स में बैंगन ही नहीं है यार लोकी की भी सबजी है ऐसा क्या बैंगन के साथ लोकी भी है सही कहा सर पुलिस के डॉक्स की तरह बिल्कुल सही सु वारी उसको उसे ही क्यों सर क्योंकि ऊपराल है चलो चलो जो तुखे शी मंने तुझे हरा दियाना कंपार बाइ अगरो अबहत परिया आपी दर्लेट लावाश्ट इतना पड़ेगा इसको तो देख लूगा इस बार भी अगर मैं हार गया तो जिन्दगी पर परेशान रहूंगा मैं यस मैं यहूं विनर तो श्रापाइन चलो चलो यहां सूजान वुषकर हार गया हिसले मैं नहीं ही उसे जीता है लाइफलोंग हैप्टी रहेगा वह तो पितने बड़ा बेवकूफ है उसने जिताया इसलिए तू जीता उसको तो दे वह हार गया फिर ब्सकसाथ इतने लोग है तू तो जीत गया ह न, फिर भी तेरे साथ, तेरा चंचा ही है, पुरे कॉलेज को ये बात समझ में आ रही है, तुझे नहीं आ रही, बंद बुद्ध्य कहीं का? अधू? परे, पाप 네. ज्या प्रो? बॉल मुझे रिस्पेक्ट नहीं दे रही है, हां, जरा उसको बॉल दे. यह बॉल कैसे रिस्पेक्ट देगी इसको भागा लेका है अरे ज़रा देर बात करना यह क्या प्लान कर रहे हैं एक तो सीनियरों का सीनियर सुपर सीनियर है अगर उसने सुन लिये तो पनिश्मेंट पनिश्मेंट के नाम पर दस बरियाने मांगेगा तो रुग्जा बॉल मै रहा है भाई थैंक्स यार रमेश कैसा है तू मैं तो ठीक हूँ लेकिन ग्राउन में फर्स्ट बॉल पर ही तेरी बॉल फट जाती है बटा क्या बोल रहा है नहीं यार बेल सुड़ जाती है ऐसा कह रहा हूं अबे शरम नहीं आती तुझे मेरे साथ तुने कॉलेज जोइन पैसों के पिछे पागल है इसलिए नाकरी के पिछे भागते रहता है लेकिन मैं पढ़ाई के पीछे पागल हूँ इसलिए हिम्मत से पढ़ाई कर रहा हूँ तुझे कोई तकलिफ है क्या भाई कर्रेक बोला तुने बेटा पढ़ाई खाखा के तुझे कुछ हजम नहीं हो रहा है इसलिए अपना पेट दर कितना बढ़ गया है बस थोड़े दिन और रुख जा बेटा बूड़ों के पेंशन के लिए एलेजबल हो जाएगा तु समझ गया मेरी बाद कॉलेज के पिलर जैसा क्यों इतां फ्रस्टेट हो रहा है कोई प्रॉब्लम है क्या सूपर सीनियर यह बेकार की सीनियरेटी प्रॉब्लम है मैं एम्ब्ये की डिग्री लेकर किसी सेवन स्टार होटल का मैनेजमेंट या फिर आई एस की तैयारी करना चाहता था मेरे बाप ने engineering कर ले engineering कर ले कहकर इस college में डाल दिया lecture समझ में नहीं आता है दिमाग खराब होता है मेरा वह एलजेबरा पता है क्या मेरे पल्ले ही नहीं पड़ता मेरे college के लड़के बैच पर बैच उपमा खाने की तरह आराम से निकालते जा रहे हैं ये बेकार की engineering केरिंग शनी की तरह मेरे पीछे पड़ी हुई है यार मेरे जिन्दिगी पूरी तरह बरबाद हो गई क्या कहा बड़े साब के खिलाब जाने की सोच रहा है ना गुलपपा अगर वो नहीं होता तो मेरी जिन्दगी ही नहीं होती अभी जो हम सांस ले रहें उसकी वज़ा वो बड़े साब ही है उन्होंने हमारे लिए अपनी ऊठी तक नहीं की अमीर घराने में पैदा होने के बाद भी हमारे साथ रहने के लिए उन्होंने अपनी साथ दरकिनार कर दी इतने महान है वो तो सब कुछ बंद करके हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें बैठना पड़ेगा, बड़े साहब परवत की तरह है, अगर उनसे टकराएगा, तो तुझे ढूंडने में हमें काफी साल लग जाएंगे, मत कर तेर भी नहीं छोड़ूंगा, उसकी वज़ा से मेरी राजनीती मिट्टे में मिल गई, उसने मेरी जमीन मेरी बेटी के नाम पर लिख कर, उसको मेरी नजरों से दूर कर दिया, नहीं छोड़ूंगा बाल भी बांका नहीं कर सकता तू, उनके खिलाफ जाने के लिए हम ही नहीं, तेरा बाप भी तेरा साथ नहीं देगा अरे, बड़े साहब ने सब का इतना भला किया है, और तूने इलेक्षन में जीतने के लिए, वोट की सहानुभूती के लिए, अपनी बीवी तक को मार दिया तुझ जैसा इंसान अगर राजनीती में रहेगा, तो पूरे गाव को गंदा कर देगा तेरी परचाई तेरी बेटी पे ना पड़े, इसलिए वो उसे तेरी नजरों से दूर रखके पड़ा रहे हैं ये, बड़े साहब हमारे लिए भगवान से कम नहीं है भगवान ही है, अगर उनकी खिलाफत करने की कोशिश करेगा, तो मैं सोच लूँगा कि मेरा कोई बेटा नहीं था बड़े साहब जब तक हैं, मैं राजनीती नहीं कर सकता, मेरी बेटी के नाम पर की गई जायदाद, मुझे वापस नहीं मिल सकती किसे बड़े साहब को इतना बड़ा कलीजा किसका है एक है यह क्या बस है यार इतना एक्सिलेटर दवाने के बाद भाग नहीं रही है इस बस में तो देखो सीट कितनी चोटी बस सीट तो उतनी ही होती है हमें अपनी सीट को कम करना चाहिए सुर्य अंटी है अरे भाई ठीक से बैठो ना ऐसे क्या देख रहा है लगता है असलड़की को कहीं देखा बस में यह नहीं दिख्या तो फिर आप बैक में तुझे क्या दिखाए दिया इससे कुछ दिखाए दिया होगा यार जाने दे ये भगवान अल्ला जीजस इस बस को मैं बम से उड़ा दूँगा अरे उसने बोला बम रखकर उड़ा दूँगी इसका मतलब तुने जो कहा है अगर वो सही हुआ तो जल्दी ही इस शहर की सारी बसें ब्लास्ट हो जाएंगी अच्छा बसको उड़ाने वाले हो कौन सा ग्रूप है तुम्हारा है इसका ओ पॉजिटिव है और मेरा बी पॉजिटिव है सर्मेरा ए नेगटिव रेयर ग्रूप सार ब्लाट बंक में कई बाद डोनेट भी किया सर मैंने है मैंने तुम लोगों से ब्लाट ग्रूप पूछा है क्या अहां सर यह आटो मोबैल एंजिनियर है और यह मेकानिकल एंजिनियर है और हमें कम्प्यूटर्स मैं यह पूछ रहा हूँ कि अलकाइदा से हो इंडियन मुजाहिदीन से हो या अलकाइदा से हो आईसी एस से हो या फिर सिमी से हो यह सब मार्केट में आ हुए नए सिमकार है सर परे सिमकार नहीं है टेररिस्ट ग्रूप से है टेरिस्ट हम नहीं वो लड़की है सर लड़की, तुम्हारे ग्रूप में फीमेल टेररिस्ट भी है, तुम्हारे साथ नहीं सर, वो बस में है, छे महिने से तुम्ही लोगों को ढून रहा था, इतने दिनों बाद हाथ लगे हो, चलो जल्दी स्टेशन, फायर स्टेशन क्या है सर, शाट आप पुलिस स्टेशन, सर यह दो हजार का लोट आपना है यह दो हजार से फुल बोतल पीने की सुचा था, थांक यू बेरी मुच, यह लड़किया टकर माने के लिए पैदा हुए है, उसी लड़की की तरह लग रही है, तुम्हारे है, काफी तुनों से नहीं खाया, और सा ठीक है, चलो तेरी मर्सी और सुच्वी करें, चुटी मेरी है, बारूब गारी है, चुटी मेरी है, मैं कह रहा हूँ न, छोड़े हैं मुच, छोड़े, रूखे यह ठीक है, उसी बाहानीा, अपने भाए को बाहू में ले रही है, तो मिनिट मैं पढ़के दे दूगा आपको, रुखे है, चूड़ यह क्या कर रहे है तु अरे मेरी वाइफ है कि उसकी वाइफ है उसको चिपक कर फेरे क्यों ले रही थी तो चल जाल एक ते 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 री तो आम ऐसे होते हैं बतमाश कहेंगा हे भगवान अल्ला जीजस उस डायरेटर के ब्रेन में बुलेट घुसानी है बुलेट्स लगता है लड़की थोड़ी डिस्टब है बुलेट्स किस लिए फिल्म तो अच्छे थी प्रिया वो दोनों तो बाइक लेकर आने के लिए सर्विस सेंटर गये हैं हाँ क्या अच्छा अब प्लीज आशाइड मोगा मुझे उतरना है या थैंक्यों सो मच प्रिया ऐल कॉल यूबैक अश्ट ग्याइड थे जिए भूट गूँड को इदिस वर्ड गुट्बाए अच्छत क्या वही वह वह ए ए रुगशा हेलो मुझे खीचा क्यों वो तुम सुसाइड करने जा रही थी इसलिए वाट स्यूसाइड और मैं इतनी सुन्दर लड़की स्यूसाइड करेगी क्या सुन्दर हूँ इसलिए टच करके जूट बोल रहा है क्या आखिर तुमने मुझे टच क्यों किया हलो हलो क्या है यह क्या कह रही है वो समझ में आ रहा है तो उसको कवर करने की कोशिश कर रही है बात वो नहीं है तो क्या बात है ब्रेन में बुलिट्स उतार होगी क्या बस में बम लगा के उड़ात होगी वो बेकार सी बस को पर्मिशन देने वाले आर्टियों को बम से उड़ा दू ऐसा लगा मुझे वो नहीं है ना इसलिए उस बस को जिसने पर्मिशन दिया है उसको उड़ा देना चाहिए और आईमेक्स में मैंने वो स्लिप क्यों रखा पता है वो सिनेमा डाइरेक्टर है ना इतनी देर से कलेवेज ना भी आखिरकार उसने हम लड़कियों को समझ क्या रखा है तो इसलिए तुम उसके ब्रेन में बुलेट उतारना चाहती थी तो फिर तुम मरना क्यों चाहती थी इतनी फाल्तू फिल्म देखने की वज़ा से फिल्म तो अच्छी थी थी ना अच्छी थी क्या अच्छी थी क्या वो बेकार फिल्म तुमें पसंद आई तुम जैसे लोगों की वज़ा से ये बेकार फिल्में हिट हो जाती है लड़कियों का रेप हो रहा है, बच्चे भी रेप कर रहे हैं, तुमने कितनों का किया? ए, क्या बात कर रही हो तुम, मैं तुमको बचाने की लिए आया था, मेरी मती मारी गई थे लगता है हट हो गया, सौरी कहना चाहिए न एह प्रभास, महेश बाबू, बवन कल्यान, एह सुबराओ, एलराओ, पुलराओ, रामराओ अगस्त में आसाड का सेल, हर ब्रांड पर भारी छूट, अगस्त में आसाड का सेल, अगस्त में आसाड का बिग ग्रेस्ट सेल एह ओगस्त अगस्त नाम है? वेराइटी है वान मिनिट अरे बापने ये तो वापस आ गई गाली दे रहे हो क्या या गाली यहां दे रहा हूँ गाली दे रहे हो कैसे मर्द हो तुम खुबसूरत लड़की को गाली दे रहे हो पसंद नहीं आया मुझे अरे ये फिर से शुरू होगी तुम्हारा तरीका बहुत गलत है क्या लड़की ए खुबसूरत लड़की को गाली देने वाले मर्द I like your frankness वो लड़की इतने difficult कैसे हो सकती है अरे लड़कीया टिपिकल ही होती है यार अगर हम पास जाते हैं तो दूर जाती है हम दूर जाते हैं तो वो पास आती है हम पकरना चाहें तो पीछा चुड़ाती है पीछा चुड़ा है तो पकरना चाहती है सच कहो तो अगर हम रोते हैं तो वो हस्ती है अगर हम हस्ते हैं तो वो रोती है नीचे कहोगे तो उपर कहेगी, उपर कहोगे तो नीचे कहती है, पेचे कहो तो आगे कहती है, आगे कहो तो पीछे कहती है, ये सब समझने के लिए अनुभाव चाहिए, वैसे मुझे भी इतना अनुभाव नहीं क्या लड़की है यार यह तो वही है अरे बाबरे यह दर यारी है हाई ए लाइट लो कल तुम परिशान थे यह देखकर मैंने आक्टिंग किया था सुना तुमने हमारे दोस्त के साथ खेल खेला हैं फ्रेंड्स ओ फ्रेंड्स है या लफ ट्रैक ऐसा कुछ है जी जी इरी बेवकूफों के साथ तुम हाथ रखो कोई बात नहीं तुम यहां कैसे को अलिज आई हूँ तुम पहले कभी नहीं देखा जब अभी आई हूँ तो पहले कैसे देखोगे इससे पहले कहां बढ़ रहे थी टुए ज्वाइज्ग में पढ़ाई करने के बाद मेरे पेरिंस ने सादनली यहां ट्र कॉंस्टिबल मान लो तुमने मेरी स्कूटी रोगी क्या मांगोगे लाइसेंस अच्छा कम से कम प्यूसी है या नहीं तो पांस्टो दे दो सी आई को मैं मैंनेज कर लूँगा दोस्त को फोन लगाओ और पैसे मंगो दो इसलिए मैंने फोन नंबर मांगा अरे बापरे इसको नंबर दिया तो जय भीडी हो जाएगी हम वैसे भी सेलफोन का इस्तमाल नहीं करते रेडियेशन डेंजरस मैंटर काम नहीं करता है इसका क्या मतलब है तु बता ना मैतर मतलब ब्रेन कररेक्ट मैंने भी सुना था सेलफोन पर ज्यादा देर बात करने पर ब्रेन काम नहीं करता वही मैतर काम नहीं करता है सेलफोन आवाइट करके अच्छा काम कर रहे हो देख लेए पहले enhanced यह तो फस गया मुझसे दोस्ती करोगे चलो अर्जिंट कहां पर दोस्ती की है नहीं आओगे रुखो तो चलो चलते हैं ए कहां जा रहा है इसके और मेरे बीच में सौ सीक्रेट होंगे सब बताना पड़ेगा क्या दीन ने बारा बजे मिलने को का है मौशन हो रहा है घॉस्पिटल चला गया है बोल देना सही काना मैने दोस्त बन गया है नाम इसलिए मैं तुम्हें बहुत बड़ी पाठी दे रही हूँ काफी तुम क्यों बना रही हो मेरे स्ट आल पर मैंने भानाओंगी तो तुम बनाओगे क्या स्ट्रॉल तुम्हारा है हाँ रोज कितना कमाती हूं देखो तो एक कॉफी दो एक सो एक सो दो सो टेस्ट बहुत बढ़िया होगा ये लो एक लैस मुझे भी दे दू एक कॉफी दो सो कॉफी दो ना मुझे भी दूसर में इस सब हो क्या रहा है मुझे भी पिलाएंगी क्या दोसो था नहीं यह था थैंक यू तेस्ट बहुत अच्छा था एक और देंगी क्या इस की तो ला इदर आख थुम चलिए रहे ले ना पी ना चैस कर ले ले ना चल चारा मेरे लिए ही तो वो लोग आ वोड़ा तुम लड़कों को इतना पसंद क्यों है? प्धू मेरा नाम उस दिन मैंने तुम्हे अवास तो दी ती ना? ऑछ दिन तो मैं कैजूली मुड़ गिया था तो फिर तुम्हारा ओडिजनल नीम क्या है ? आत्मा राम और तुम्हारा नाम कांतमा कांतमा तुम्हारा नाम जब आत्मा राम है तो मेरा नाम कांतमा नहीं हो सकता क्या बोलो जरा हो सकता है कांतमा नाइस नेम कांती कांत ऐसे भी बुला सकते हैं तुम्हारा भी राज आत्मा हां स्टॉप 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 बस हो गया थेंक्यू थेंक्यू हाई दीदी ही हाई राम आज वो दोबारा भाज गए क्या हजार तुम्हारे दोसो ओनर के लिए एश करो जाओ थेंक्स दीदी बच्चों से काम करवाने वाला डैश यह डैश क्या होता है डैश तुम कालियां देने में एक्सपर्ट हो ना जो गाली तुम्हें पसंद है भूले ख लो पार्टी तुमने बहुत ज्यादा इंजॉय किया है ना बहुत गुट बोई गुट बोई ओगस्ट आत्मराम बताया था ना तुम्हें एक बाद बताओं क्या है अभी नहीं बाद में बताओंगी तुम्होरो मॉर्निंग सेवन ओक्लॉक मिलेंगे छोटा सा काम है ओके ओके बाई बाई याब याइब याइब कि यृद्ध करते हैं अभी अभी तुम्हें अभी अवी कि अभी कि अभी कि आप अभी जुए अभी कि अभी तो आपकर देखा सुबा हो गई भाई रहे भी यह तो भाई बड़े साभा आ रहे है वाते से बड़े साभ को अरिया खोलो जिल्दी करो है अच आए है दो नची जूए है न टो टो टेच्ब्क लांजे ग transform है पर गूंस्ते जान जाव था रूठ यहाँ शोब दो न्मस्ते जान गुंस्ट जाभ क्यों भाई MP, वो पावर पॉइंट इशु का क्या हुआ? वो दिल्ली वाले तो देने के लिए तयार है साहब, हमारी लोग ही लेने के लिए तयार नहीं है बिल्कुल बड़े साहब, उसमें सो जो धुवा निकलेगा न, उससे हमारी फसल खराब हो जाएगी हमारी जमीन भी तो बंजर हो जाएगी तुम सब का मिलाकर करीब सो एकड जाएगा, बड़े साहब का अकेले उससे जादा जाएगा हमारे खेतों तक बिजली नहीं पहुँचती है, इसलिए आधी जमीन पर खेती नहीं हो पारी है अगर पावर प्लांट लग जाएगा, तो जमीन का कुछ ही इससा जाएगा और बाकी पर फसल होगेगी, फायदा होगा या नुकसान होगा फायदा होगा जरूरत नहीं है बड़े साहफ, अगर सब मना कर देंगे तो आस्मान में लगवाएगे कोछ भी हो इस जमीन पर ही बनवाना पड़ेगा ना हजार एकर जमीन में खेती करनी है तो सो एकर जमीन का त्याग करना पड़ेगा प्लांट में जो जमीन जाएगी उसके लिए हम पैसा मांगेंगे हमारे बच्चों को नौकरी देने के लिए कहेंगे हा लेकिन ब्लांट के लिए मना कर देंगे तो नुकसान हमारा ही होगा आप थोड़ी सी जमीन का त्याग करोगे तो आपके बच्चों का भविष्च बहुत अच्छा हो जाएगा ब्लांट लग जाएगा तो आपकी सिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी आप सब मेरी बात स अच्छा से सहमत है ना करेंगे हमारे लेकिलिए करेंगे भुब बोलेंगे आपकला यही करेंगे तीया है हमारे MP और ML अच्छा काम कर रहे हैं न इस बार हम इनको ही वोट दें क्या तुम दूसरी पार्टी के खिलाफ लड़ रहे हो इसको बीच में ना लाते हुए तुम इनके बारे में भला करोगे ये सोच कर तुमने जिताने के लिए का था इन लोगों ने जिता दिया कोई भले ही कुछ भी बोले हमारे अधिकारी हमें ही टिकिट देने की बात कर रहे हैं अरे ये क्या कर रहे हैं हे अपना मो बन करके शान बैठो बैठ जाओ कौन होता है अधिकारी अधिकारी वो होता जो वोट डालता है इन्होंने जो तुम्हें अधिकार दिया तुमने उसका फायदा उठाया मैंने कहा था इस धर्ती पर खून का एक कत्रा भी नहीं बहना चाहिए तो गलती करेगा तो क्या मैं खामोश होकर देखता रहूँगा उठा कर फेग दो उस धोखेबास को सबके सामने उसने मुझे लाद मारी मेरे लाद से उसकी धड़कन न रुख जाए तो मेरा नाम बदल देना देख लूँगा इस आत्मी को जरा टाइम आने दो मेरा उसके बारे में सोचना छोड़ दीजे आने वाले इलेक्शन वो इसके जगा किसी अच्छे इनसान को चिताएंगे हाध्य झाँ है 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 जय को चतुछुआ हो जाओ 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 जोड़ी लगी है इस जमीन पर खुन का एक कत्रा भी नहीं बैहना चाहिए लेकिन मेरा हे खुन बैह गया बोड़े साब, वो यहां का तो नहीं था, लेकिन उसने आप पे हमला किया, इसका मतलब यहां के ही किसी आदमी ने ये करवाया है वो चाहे जो भी हो मैं उसे छोड़ूँगा ने शिव रहने दो, चल दबाजी करेगा तो मासूम लोगों की बली चड़ेगी इस मामले की तैकिकात करने के लिए पुलिस वाले हैं, यह उन्हीं पर छोड़ दो पुलिस वालों की कहानी हम सब को पता है, उन्होंने बड़े साब को रोकने की कुशिश की, जिसने भी ये किया है और इन सब के पीछे जो भी है उसे ऐसी सजा देंगे कि उसकी रूह भी अपनी मौत के बारे में सोचके काम पुठेगी मौली चलाने के दाहिने हाथ में दो उंग्लिया नहीं थी bulky चलो रहे लड़की, चोर, पकड़ो उसे, अरे अरे क्या कर रही हो अरे कहां जा रही हो सत्यानाश मंदिर का सावान चोरी कर रहे हैं कल यूग नहीं है पंडी जी ठंडी का मौसम है आज पहले उसे पकड़ो जाओ अरे बाप रयाक्षत की प्लेट भी चोरी कर ले गई अरे मेरी नौकरी खतर में पढ़ जाएगी अरे सुनो अरे सुनो अरे सुनो अरे इतनी सीधियां चड़नी मुश्किल है इसलिए आशिरव मेरी मेरी शादी से एक घंटे पहले मेरी घंटी बजाकर उपर चली गई मेरी शादी एक साल के लिए पॉस्पॉन हो गई पांडी ची पहले शादी करवाईए डिलिवरी हो गई तो शादी से पहले माँ बन गई कहकर रिज़त चली जाएगी ठीक है तो शादी शुनू करते हैं चल मोटू आजा अरे माबाप की याद नहीं आई थी सुनो ममा कहो अमा नहीं डार्लिंग ममा तेरी तो लाइक वारोंगी तो तूट जाएगा अभी इतनी वालेंटली है तो सबको सालेंटली कैसे कर लिया थोड़ा धीरज रखो डार्लिंग कमीने कहीं के तब तुमने कहो सीख लो और अब धीरेज धानने को कह रहें हो ममे बं मंगल सूत्र निकालो मुझे दो उपर उठाओ मोटा हो गया दिमाग नहीं है क्या चलो उठाओ ठीक है उठाने के लिए बदा तो लड़की उठा देगा उठाने की आदाती पड़ गई है सुनो वो चोटी उठाओ मंगल सूत्र पहनाओ पहना दे, पहना दे एक नमबर का मूर्ख प्राणी है ये मंगल सूत्र चोटी में नहीं गले में बान पहनाना नहीं आता चलाए शादी करने मूर्ख वाँ, इट्स मेडिकली मिरेकल शादी कर दीने डिरेवरी, कॉंग्रेक्स वैद जी, सुनिया वैद जी अगर एक मुझे बॉका दे हैं तो दुलहन को अरुन्दती लक्षतर दिखा के चला जाओंगा मैं दिखा दी जी मुझे यहाँ तारे नजर आ रहे हैं अगर ज्यादा बात करोगे तो यहीं गाड़ दूगी यह गुसा वहाँ दिखा दी तो यह नौबत नहीं आती आज तेरी तो इतनी जल्दी में कहा हो जा रहे हो पंडी जी क्या हो गया, पतागी न यह लड़की तुझे कहा मिली भाई यह तो बिना गालियों के बात ही नहीं करती थोड़ा सहन कर लेजे पंडी जी जिम्मेदार तु है, गालिया मैं सहूँ शादी करवाई है, बच्चा पैदा होने के बाद आशिरवाद देख कर जाएगे सहना थो पड़ेगा ही शास्तर से तुम लोग चाही भटक गए मैं नहीं भटक सकता यह मेरी जन्दगी की पहली शादी है लड़की हुई है यह बेटी पैदा हुई है खुशी की बात है यह बेटी पैदा हुई है, खुशकरी अरे मोटू अरे मोटू अरे मोटू क्या हुआ, क्या हुआ मुझे नहीं तुझे मुझे, आजा मेरी दादी मा तुम बोलो मैं शादी तुम ही करवा रही हो तो दांकरन तुम ही करो मधू मधू मती मधू मती फिल्म के हिरोई मनिया है तुम लोग शास्तर के अनुसर चलोगे या मोटू की तरह ओम नमस्षिवाए उनकी तरह ओम नमस्षिवाए क्या बोलो बोलो ना इसे अब तक किसी ने टच नहीं किया है सच में दिखने में तो अच्छे भाले दिखते हो एनी प्रॉब्लम चीज़े ऐसा कुछ नहीं है खाल ही मैं इसे एक लड़की ने टच किया था भाले ही मुझे उसके बारे में पूरी तरह से पता नहीं है मेरा तिल जैसे वो अपनी तरफ खीच रही हो और उसे की तरफ जा रहा है वो अगर वो मेरी लाइफ में आ जाएगी तो मुझे और किसी चीज़ की ज़रूत नहीं है घर के चार बड़े और चार रक्षत और साथ फेरें इतना काफी है मुझे और कुछ नहीं चाहिए मान लिया ना तुमने ऐसी स्टोरी लॉली पॉप खाने वाली लड़कियों को सुनाओ वो मान लेंगी मैं नहीं मानूंगी पकड़ो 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 बाइदवे बच्ची का अच्छा नाम रखा तुमने मेरे बहुत करीबी इंसान का नाम है वो तुम्हारी मा का नाम है क्या नहीं मेरा है मधू मधू मती स्वीट नेम तेरी बेटी यहीं पर पड़ाई कर रही है न मेरी बेटी उसे मेरी नजरों से और कितने दिन बचा कर रखेंगा तो बोड़े साब हे वो देख राओ की जिन्दगी में मज़े ही मज़े हैं अरे सुन रहे हो क्या काम हो गया मधू तो, मेरी है, लाइन क्रोस मत करना, एगो बरबुद्धी, दोबारा टंग स्लिप हुआ ना तो मार देंगे, किसी को नहीं छोड़ूँगा, सेंदिल के साथ तुने जगड़ा क्यों किया, उसने क्या का तुमने सुना नहीं, नहीं सुना, तो भूल जाओ, क्या बोला बताओ, मैं भी उसको मारूंगी, पूछ रहा था काम हो गया क्या, अब ओके ना, तुम्हें बुरा लगेगा, इसलिए मैंने नहीं बताया, शान्त हो जाओ, इसमें बुरा लगने जैसी क्या बात है, ए, ए सेंदिल, काम हो गया, शादी हो गई, बच्चा भी पैदा हो गया, तुम्हें बुरा मत मानना, इसी के लिए तुने ये सब किया रहा, अगर इसे तेरी लाइफ से निकाल नहीं दिया, तो मैं एक बाप की आउलाद नहीं, शादी की दिन ही बच्चा पैदा हो गया, ये सब को पता चले का, इसलिए तुमने जगडा किया? करेक्ट अरे पागल कहीं की, पागल कहीं की, पागल कहीं की बचाओ! बचाओ! बज़ाओ इसने ही बिना उंगली वाले को बंदुग बेची थी इतना मारने के बाद भी उसके बारे में नहीं बता रहा है सब्दा मैंने उस आद्मी को नहीं बेची मुझे नहीं मालूम तुने उसे गन बेच दिया और तुझे नहीं बता कि वह कोन है पबूल शिव अगर बगल में है तो बड़े साब का जासूस ही है समझो उसके करीब भी नहीं जा सकते हमारी तलाश में वो आ रहा है इस बार तो शिव को मारना ही पड़ेगा उसके बाद उस बोड़े का काम तमाम करना होगा फ्रेंड की बेटी की शादी है कहकर जल्दी में हाइदरबाद ले आए अक्षर डालते ही क्याप में बैठा दिया अरे यहां तक की कहाना भी नहीं खाने दिया इतनी जलबाजी में आप कहां जा रहे है तुम्हें सच में लग रहा है कि तुम्हें शादी में लेकर जा रहा हूं? कुछ भी, लाडले बेटे से मिलना है. अच्छा, जब कभी हम कहते थे तो साफ साफ मना कर देते, अब बेटे की प्रती इतना प्यार कहां से उमड आया? प्यार व्यार कुछ उमड नहीं आया है, शौक लगा है मुझे, फोन पे जो तुम कवर कर रही थी, वो सुनकर मुझे डाउट हुआ और मैंने यहां पे फोन फ्रेंड किया, और तुम्हारे बेटे के इंक्वारी करवाई है, छे मैने से मैं उसके पीछे लगा हूँ, और वो बेकार लड़की कौन है, वो पता चल जाएगा, अब पकड़ में आया है तुम्हारा बेटा, अगर उसे वो लड़की चाहिए, तो मैं उसे अपनी देहलीज पर भी कदम नहीं रखने दूँगा, ए कार रोक भाई, कार रोक सुधा, वो अपना ही बेटा है ना, तो मेरा बेटा गैसे हो सकता है, आपको दुनिया का हर लड़का मेरे बेठे जैसा ही नजर आता है, पांगल हो गए लिया, मेरे फ्रेंड ने कहा था, यहाँ एक बेकार लड़की है, लेकिन यहाँ तो इसके सारे दोस्त बेकार है, उतारो, उतारो, मा, आओ, आओ, पापा, थैंक्यू बापा, थैंक्यू बापा, थैंक्यू सो मच, एक दम करेक्ट टाइम पर आया हो, सच में मुझे बहुत खुशी हो रही है, बिलकुल तुम पर गया है, देखो कैसे कवर कर रहा है, ए औगस्ट, अबी तो सब्टेंबर यह कहीं पसाना थे, कोई लड़की है क्या, पापा, पेरिंस, कंग्राट्स अंकर, आपके बेटे ने कैंपट्स इंटरव्यू में हिस्ट्री क्रियेट कर दी है, मंथली 3 लाक साली, लगता है पापा का ब्रेंट ब्लास्ट हो गया है, आपके वन यर सालरी इक्वल टू, भ लोकीजन है, तो आपको देनी चाहिए, शारे बच्चों को पेपर मिंट खिला दो, पेपर मिंट, नो, क्यों, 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 आपके बेटे ने हिस्ट्री क्रियेट किये है, बड़ी पाटी दे कर आपको भी हिस्ट्री क्रियेट करनी चाहिए, इस्जत का सवाल है अंकल, करने हैं फिरूब है नहीं लग रहा है होटल तो थो बिलकुल नहीं लग रहा वही अंकल ससुराल का दर्वाजा है ये फिल्म रिलीज होने के बाद कस्टमर को रिश्दिदारों की तरह ट्रीट करने वाला नया कॉंसेप्ट वो सूपर हिट था और यह सूपर हिट है तुम कि हैलो मैंने तुझे कॉलेज बुलाया था ना उस लड़की को दिखाने के लिए अर्जेंटली ससुराल आना पड़ा मुझे यार बापरे इस उमर में भी तेरी एक और सेटिंग है क्या तुझे सिलूट है भाई अरे ससुराल मतलब होटेल है यार तू भी जल्दिया साथ में खाना खाते हैं अच्छा तो बताया क्यों नहीं अभी आ रहा हूँ स्वामी नदी में नहीं गए पैर धुलाने की लिए कह रही है वो बूडी तुम्हें दमाच जी कह रही थी और ये स्वामी कह कर बुला रही है मुझे बिना बताया कोई दूसरा चैनल तो नहीं खोल लिया तुम्ने मेरे पास जो चैनल है वो भी मैं एक मेने में एक बार रेखता हूँ, दूसरा कब खोलूँगा चलो, चलो दामाजी चिटने काले, बंपर आफर है अहो, बंपर आफर है अहीं अंगर, डेंजर है औरी बापरी आईए, आईए, जीजा जी के लिए खाने का इंतिजाम करो वाह, सब तहस नहस हो गया मैं ये कह रहा हूँ, ये जो पत्ता दिया है ना, वो तहस नहस हो गया है इसलिए दूसरा चाहिए अरे सुनो ना, मुझे एक नया पत्ता दो ना ये लो सुनो, भतीजों को बहुत भूक लगी है ध्यान से परुसना उन्हे खाना बढ़िया है ना तू साबून से मलने की कुशिश करेगा तो वो ग्राइंडर से पीस देंगे एक तो मेरे पापा को पता ना, चल जाए इस बात का मुझे टेंशन है और तेरा अलग ही चल रहा है पहुँच गया, पहुँच गया, पहुँच गया अब रुट जा, गहंडे की ओलाद मुझे लोग प्यार से ऐसी बुलाते है, इसको किसे पता क्या बात है माता जी पैर धोय बिना, भला कोई अंदर जाता है क्या पम आं रहा है, ळहा डीनिस इसका पर्ची निकालिये, उसमें जिसका भी नाम आएगा में क्या अजय के बारे में पूच रहा हूं हूं आपकोन अगल वगल है क्या तुम कौन हो दीदी स्वामी ऐसे क्यों देख रहे हैं लूंगे पहन के काम के लगजाएं लगता है मुझसे भी तीज स्पीड है आ रहा हूं आ आप मा के ज्यादा करीब हो या पापा के खाने से पहले एक निवाला लेकर उन्हें याद करके बगल में रख दीजिए वो जहां भी होंगी उनका पेट भर जाएगा इतना बड़ा धोका एक घंड़े का पती बता कर बावर्ची बना दिया इसकी तो मैं जा रहा हूं कहां जा रहे हैं आप पहले काम पूरा कीजिए अरे कुछ ने करूँगा क्या कर लोगी जाकर पत्ते धो ये जाते हैं कि नहीं इतना खुश तो मैंने तुम्हें पहले कभी भी नहीं देखा ए अंकल के लिए डाल मखनी और आंटी के लिए बैंगन का भरता लेकर आओ ये बहुत पसंद है इन्हें ये सब तुम्हें कैसे पता बेटी आदा खाना हो तो आपने उसी के साथ खा लिया ना कुछ और पीशने का इरादा था लेकिन यहां मिर्ची पीशनी पड़ों है कोई उम्मीद मत रखो चुपचप पीशो अंकल मैनेजर है क्या बैंक मैनेजर है या या एलाइसी मैनेजर है फुजर्गों के नर्क के मैनेजर ओल्ड एज होम में आप ग्रेट हो अंकल आज की जमाने में ऐसी सर्विस कौन करता है बला आप मुझे बहुत पसंद आए ये सब इनको पसंद नहीं आता है पसंद नहीं आता बिल्कुल नहीं तो फिर आंटी को डिवोस दे दीजे इस जन्म के लिए ये भूत काफी है चुप हो जाएए आप ग्रेट नहीं है ग्रेटेस् काने का इरादा था जाओ लुगी पहन कर काम पर लग जाओ जाओ दामाद जी घर से जा रहे हैं बिल भर दिया क्या क्या कह रही हो सासुमा ससुराल में खाना खाने के बाद कोई दामाद बिल भरता है कभी क्यों रहा है राज तुम किसी बेकार लड़की से प्यार करने के बजाए उस लड़की से प्यार कर सकते ना तुम्हारी ने आओ अवो नहीं नहीं उस लड़की से प्यार करते तो FROM cleaning ना अच्छा होता है, मधू से, आहां, एक घंटा, एक मिनिट की तरह बीद गया, इस ससुराल में इसने हमें इतना खुश रखा है, अगर तुझ से शादी करके ससुराल आएगी, तो हमें कितना खुश रखेगी, पापा, आपको मधू पसंद है क्या, बहुत पसंद है, तब मैंने जिससे भी प्यार किया है, उसे अपने दिल से निकाल दूँगा, मधू से प्यार करना स्टार्ट कर दिया है, मैंने, और इतना ही क्यों, नेक्स फादर्स डे में आपको मधू को बहु के रुप में गिफ्ट दूँगा, इस माइ प्रॉमिस, एक मिनिट हा, बस एक मि मुझे पसंद है, तो बस एक सेकेंड में उसने अपने प्यार को छोड़ दिया, क्या कहूं, शांतर आओ, अरे शांतर आओ, तु यहां है क्या, एक घंटे पहले तू आने वाला था, कहा था, एक घंटे में पूरी जिदिगी तबाह हो गई, खाना बनाते बनाते खुद प पता चला, मुझे तो पहले पता था, अभी प्यार शुरू हुआ है, तुम्हें पहले से कैसे पता, पहले ही लव किया इसलिए, अरे, ये बेवकुफ कही पोल न खोल दे, अप्या करे मा, आइडिया, एक मिनट, अंकल, ये लिजे मिठाई, उस लड़की से पहले प्यार कर ही है, मेरा शुगर वैसे ही बढ़ रहा है, कूल, कूल, अरे, मेरी बात सुन यार, वो लड़की, ये लड़की है, नहीं, नहीं, ये लड़की है मधू, वो कोई बेकार लड़की थी, क्या हुआ रे, हर कोई अपने ब्रह्म में रहता है, ऐसा मेरी दादी कहती थी, पहले यकीन नहीं था लेकिन अब यकीन हो गया तेरी किस्मत तेरा करम यह क्या खुद कंफ्यूजन में और मेरी किस्मत को ललकार रहा है तूने शांता राम को अच्छा उलू बनाया है और मुझे जूठा बना दिया उसकी समाझ की वज़े से मेरा दिमाग गरम हो रहा है अब भी फोन पर ज्यादा बात मत कीजिए आपका भी मैटर काम नहीं करेगा इनका मैटर काम करना बंद किये तो कई साल बीटे इतना शौक क्यों हो रहें अंक्र मैटर मैटर मतलब ब्रेन हाँ मैने भी तो वह ही कहा बेटी मैटर मतलब सच में ब्रेन होता है हां अंकर तुम ये सब कैसे करोगे पता नहीं लेकिन मधू से ही शादी करना ठीक है पापा मेरे लाडले बेटे को कौन मना करेगी ओके माँ बाई बिटा बाई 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 या अपना खयाल रखना बाई हेलो मधू अब तुमसे अजिंटली कुछ बात करनी थे एई आउगस्ट शादी फिक्स हो गई I'm so happy मैं कितनी खुशू पता है दस दिन में शादी है शादी के बहुत सारे काम है ये बहुत ये एक्साइटिंग होगा देखना बहुत मज़ा आने वाला है कपड़े खरीदने है गोल परचेस करना है महंदी लगवानी है तुम्हें अपने सारे फ्रेंज को लेकर आना है शादी के सारे काम तुम्हें करने पड़ेंगे अगर तुम ये सब करोगे तो मेरी दीदी पूरी जिंदगी कभी नहीं भूलेंगी तुम्हारी दीदी मुझे कभी नहीं भूलेंगी मतलब दीदी की शादी हो रही है ना शादी तुम्हारी दीदी की है अच्छा बताओ तुमने फोन पर कहा था कोई जरूरी बात है इतना सीक्रेट है क्या वो मैं कैसे बताओ अब इतना टेंशन क्यों रहे हो ए भगवान अल्लाजीजस सोचो और बता दू है भगवान अल्लाजीजस मैं शादी करना चाहता हूँ शादी तुमने लड़की सेलेक्ट कर ली क्या रेलेटिव्स है क्या हमारे कॉलेज की लड़की है क्या हमारे ग्रूप की लड़की है ए बताओ कौन है वो कौन है कौन है कौन है कौन है मेरी लाठी पकड़ता है पदमाश कबसे मैं तेरा इंतिजार कर रहा था अब जाके हाथ लगा है तू बताता हूं तुझे कुछ पता है इसने नहीं सर सर कुछ लड़कियों की डेट बॉड़ी पहाड पर पड़े हुए मिले हैं हमारे कॉंस्टेबल्स ने फोटो वेज़े हैं सर क्या रहे सब के साथ तुने मधू मती को भी मार दिया हां मधू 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 कैसे मर गई मैं स्पार्ट पर जा रहा हूं मेरे वापस आनी तक इससे सर्चों के लवाना सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब मेरे वापस आने तक अगर तुने सच नहीं बताए ना तो तु खत्म हो जाएगा समझा है कॉंस्टबल आ रहा हूं मैं वेंकर तु बाहर जाकर चाय लेकर आ जी ठीक है सर एस्पी साहब खुद आ हैं इसका मतलब मैटर सीरियस है तुम लोगों को देखकर लग नहीं रहा है कि तुम लोगों ने इतनी बड़ी गलती की होगी तुम लोगों का इंकाउंटर करने का ये लोग प्लान कर रहे हैं आसपास के थाने की पुलिस भी आ रही है अगर उनके हाथ लग गए तो तुम्हें काट डालेंगे तुम्हारी उम्र का मेरा भी बेटा है मुझे कुछ नहीं होगा तुम लोगों जल्दी से भाग जाओ अरे जल्दी जाओ यहां से निकलो यहां से मेरा काम तो हो गया बस अब आपका इंकाउंटर बाकी है अगर मदू जिंदा है तो मैं उसे किसी भी कीमत पर लेंगा लेकिन अगर इस बीच मुझे कुछ हो गया तो क्या किया रहा तुम इरे पापा को सुरी कहा देना ए रुक है पीचले पीचले आप अरे तुम लोग पेले यहां से भाज़ाओ जल्दी अरे जाओ जल्दी भागो जाओ जल्दी रुजाओ अरे रुक है तो अज नहीं आपको का उवा सार चोट लगी क्या पखलो उसे पुलिस से पाखते है अरे हट अर्व। कोरे के अर्व। के अर्व। गेम खातम हो गया कहां गया वो कहां है वो लोग मुझे मार कर यहां से भाग गये सर तुम लोग कहां थे सारे पुलिस वाले मार गये थे गया या फिर वसूली पे गये थे पहाड पर लड़कियों के लास मिली है ये सुनकर सब लोग वहां गये है सर पीछे बोडीज पढ़ी हैं जाकर देखते हैं आईए सर इसके पीछे जाहे जिसका भी हाथ हो, जाहे वो कितनी भी लोग हो, सो रियॉस्त से पहले वो मेरे सामने होना चाहिए अरे क्या हुआ, मुझे ब्लर देखे देरा यारा, अराम से, अराम से, अराम से, दो मिनिटा एक्सिनेंट में उसकी आँखों की अप्टिक नर्व सीवियरली डेमेज हो गई है, इसलिए उसे ब्लर दिख रहा है, इमिरेटली शेहर जाकर रहे उसका फॉरन आपरेशन नहीं करवाया, तो पूरी तरह से ब्लाइंड हो जाएगा, और एक खास बार, वो इमोशनल नहों इ प्यार दिख जाएगा, अरे यार, वो सब हमारे दादा पर दादा की जमाने में होता था, आज कल की लड़किया ना, सिनेमा, सिगार, पार्क, पब, शॉपिंग मॉल, वाटसेप, स्काइब, इसके अलावा लॉली पॉप देकर, लिप टू लिप, हिप टू हिप टच, ये इसको तो समझा रहा है, तुझे समझ में आता है, अब बोलने से कुछ नहीं होगा, डिरेक्ट एक्शन लेना पड़ेगा, हे बेब्स, एक मिनट है, उससे पंगा मतले, चुबे, अरे तो ऐसा क्यों कह रही है, क्या बे लफंगे, क्या रे, प्यार की शुरुआत होती है, और धीरे धीरे बढ़ती है, लिप टू लिप से, खत्म होती है थपड़ से, चल बे पागल कहीं का, इसकी तो लगता है, इसके मोड़े दिमाग में बारी इक बात गई नहीं, बारी जोर से मारा, हे, उस लड़की को मैंने सीधे सीधे बोला, फिर भी उससे समझ में नहीं तो फिर मदू को कैसे समझ में आएगा, तू जा कि उसको बोल दे ना, नहीं यार, उसके बताने तक बेट करूंगा मैं, किसको बताने तक, हाइ, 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 शादी में कैसे इंजॉई करेंगे, उसका प्लान कर रहे हो, हाइ, तुम दोनों का मामला ना, नाइन डेज में शादी है, नाइन डेज में शादी है, हाइ, अल्रेडी मैंने सभी को बुला लिया, तुम भी आना, हाइ, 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 शादी उसकी बेहन की है, बेहन की, हाइ, ये का पैदा हुई, हाइ, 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 मामा जी क्या हुआ बेटी आपके होते हुए मुझे किस बात की कमी सूपर वैसे आप जनता और मेरे अलावा कभी अपने बारे में नहीं सोचेंगे क्या मुझे क्या हुआ है बेटी क्या हुआ है देखिए कैसे मुझे नीचे जुग गई है बेहन आ गई तो घर में रोना का गई कैसे हो तो मैं आची हूँ मामा जी भाईया और दीदी खुश रहो बेटी शादी धूमधाम से होने चाहिए अमारी शादी तो धूमधाम से होगी मतलब घर की शादी की तरह तयारी करेंगे शीवश की रहने के इंतिजाम कर दो ठीक है बड़े साब वैंकट सुनना जरा बहिया अंदर ले जोईन है आए था बहिया मुझे एक डाउट है अजय का बाहर मधु ने दीदी मामा जी और भाईया कहा उनके भाईया मदू के मामा जी को बढ़े साहब कहा। यहां आने के बाद मदू के माता पिता दिखाय नहीं दे रहा है। वैसे वा हुव। यह लिधि कौन है। और वः छोटा राइडू को नहीं? और वह बढ़े राइडू कोन है। और यह भी उनको बड़े साहब बुलाती है मालिक भाई शादी का काट भाई उसने सब के सामने मुझे लात माली एई उस घर में शादी होगी या बाउम भटेगा उस बड़े साहब के परिवार में एक एक आदमी के चित्ड़े उड़ जाएंगे शादी के बाद तुम्हारी दिदी अमेरिका जाने वाली है इतना दूर इसको भीजना मुझे पसंद नहीं है फिर भी तुम्हारा भाई अच्छा रिष्टा ले करके आया इस ही लिए मैं मान गया हूँ इय तुम्हारी बेंच जहां भी रहेगी उसके सारे जिम्मेदारी तुम्हारी है सिर्फ इसके ही नहीं आपके भी जिम्मेदारी मेरी है क्यों क्या तुम्मुझे बुडा समझ रहे हो बड़े साब आपसे मिलने के लिए MLA आए हैं आम गुला रसुला में साब ने कहा है कि आपको जो भी चाहिए वो आपको ला करके देना है आप बस बताएं जट से लेके आता हूं आपको रखेंगे परसुले फायरा को जाए ममगताल इसके ऊन्लाम मत्के के बाटर या पोढ़ वार ऑसओो जो फ using option एपमगार्ण ओर मीडार आए Yep देड्र फॉर वेवराइप दस लिटर बाटर ओर ऑर एक गेलास लेकर आजा से इलगेलाश़ जिलब कर फाइबर मेरे फ्रेंट्स को क्या चाहिए वो पूछा क्या रजगुला मेडम इनके पास हाफ है फुल चाहिए बोल रहे हैं दारू काफी नहीं होगी इसलिए दारू लेकिया लाँ सीता आगस्ट ये सीता राम ये मेरा फ्रेंट तुम्हारे साथ ही रहेगा है ये फ्रेंट है तुम्हारा मेरे कितने सारे फ्रेंट है पता है अकर मैं टच भी करूं तो वो पागलो की तरह मेरे पीछे बढ़ जाते हैं निकल जा निकल जा मदों तुसे प्यार करती है समझ ले मैं तुम से बात करना चाहती हूँ, तुम सच में बड़े कमाल के हो, राजा बताओ ना मैं किसके साथ सो, तुम सब लोग मुझे कंफ्यूस क्यों कर रहे हो, बताओ ना किसके साथ सोना है मुझे, उसके साथ, उसके साथ, मतलब कि सारा बेट मेरा ही है क्या, मुझे राजा श ठंडी लगे तो चादर ओड ले ना क्या ओड ले इस नाइट को कहाँ फायर लगेगा पता नहीं हाई गाईज हलो सूपर सीनियर सड़नी इतने भारी लगेश के साथ यहां आगए यहीं पर घर बसाने वाले हो क्या यह चूपरे भाई मजाग का समय नहीं है जब से उस लड़की के साथ शादी की है मेरी जिन्दगी पूरी तरह से नरक बन गई है घर का सारा काम मुझसे ही करवाती है मेरी बेटी याद है ना छे महीने की हो गई जब वो पोटी करती है उसके माँ साफ करने जाती है तो वें यें करके चिलाती है और जब मैं साब करता हूँ तो खिल-खिला कराशने लगती है इसाथ से उसाथ से लेट राइट राइट लेट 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 राइट घिस-घिस कर घिस-घिस कर मेरे हाथ की लखी रेक खतम हो गई है इसी बीच मदू ने फोन किया तो थोड़ा रिलेक्स होने के लिए वहां से भाग कर यहां आ गया, तुम सब कैसे हो हाथ लाओगी, क्या हो गया भाई, मैं तो साबून से घिस घिस कर हाथ दोता हूँ, थैंक्स यार, तुला उपर करके लगा दे, बहुत अच्छा लग रहा ह कैसे हुई है, सबको पता चलना चाहिए, लेकिन पता ना चले किस ने डपका है, बिना आवाज के काम हो जाना चाहिए, ठीक है भाई, हो जाएगा, एसा मत कर, वो भगवान है, मेरा दुश्मन तेरा भगवान हो सकता है, मेरा नहीं, अगर टांग अड़ाई, तो तुझे मार दूँगा, क्यों रेड़ी, तेरा बेटा कुछ कह रहा है क्या, कुछ नहीं साहब, वो मेरी बेटी के बारे में पूछना चाहता, बेटी के बारे में, ये क्या चाहता है, ये बात मुझसे जादा तुम्हें पता है, बेटी नीरजा, आ रही हूं अंकल, तुम्हारे प उसका बाप अगर बनना चाहते हो तो ये जो तुम जिस तरह की जिन्दगी जी रहे हो ना उसे छोड़ना होगा साथ, एक बार अगर उसके साथ आप… रेडिय अपपा, मैं एक बार जो फैसला कर लेता हूँ तो वो पत्थर की लकीर होती है ये तुमें पता है ना, इसका घमन अब तक कम नहीं हुआ है जिस दिन मुझे यकीन हो जाएगा कि ये बदल चुका है तो उसी दिन इसको जो चाहिए वो सब मिल जाएगा ये देगा और मैं लूँगा, मतलब मैं इसकी नजरों में भेका रही हूँ अब तो इस शादी को मौत आम में बदल के रहाँगा मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, मार दूँगा, चाहं से मार दूँगा तुझे हिम्मत रहाँ चाहिए, चाचा क्या होगा चाचा, क्यों लड़ रहे हो आप लोग, आँख के बदले आँख तो पूरी दुनिया अंधी हो जाएगी अगर मेरा खेट सुकता है तो इसका भी सुकना चाहिए, नहीं मेरे खेट में पानी आएगा नहीं इसके खेट में, क्या बोल रहा है तुझे चाचा एक मिनिट, रुग जाए, मैं क्या हो रहा है यह सब, जो भी पानी आ रहा है, अगर आप दोनों आधा-धा कर लोगे, तो दोनों के भी खेतों में पानी पहुंचेगा, उरा सुकने से तो अच्छा है कि आदे खेतों में पानी पहुंचे, मैं सही कह रहा हूँ ना लड़का चोटा है लेकिन फैसला बहुत सही किया है, अगर मंजूर नहीं तो बड़े साब के पास चलते हैं, अरे जीप में बैठाव इन सबको, इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है सर, छोड़ी सी प्रॉब्लम है, सॉल्व कर लेंगे या बड़े साब के पास चले जाए आप जाहिए न सर, मुझे जाने को बोल रहा है, पहरे तू चल पुली स्टेशन ले जा रहे हो, मेरी ड्यूटी तू कर रहा है गया, तो ले बहन ले इस ट्रेस को, रहने दीजिए सर, पसीने की बदबू हा रही है, मेरे साथ कोमेडी कर रहा है, सर रुख जाहिए आप, आ लगता है ये इस गाओं में ने ने आए है, इसलिए इने बड़े साप के बार में पता नहीं है, इस बार छोड़े देते हैं, मुझसे कभी उलजना मत, परना खत्म हो जाएगा, समझा, जाहिए सर, जाहिए, वैसे भी खेतों में बहुत सारे काम पड़े हैं, भाया और माम अच्छा है तो अच्छा ही देखा होगा, लेकिन मैंने मधू के लिए एक अच्छा रिष्टा देखा है, अगर सब कुछ सही रहा तो जल्द ही शादी करवा देंगे, अच्छा, कौन है वो लड़का, आपकी पहचान का है क्या, मैं उस लड़के को बहुत पहले से ही जान खुश्बू, आसपास कोई मर्द है, अंदर आने की हिमत किस में है, मामा जी चमडियू धेड़ देंगे, मुझे खुश्बू आ रही है, जरूर यहां कोई है, कोई मर्द तो है यहां पर, कहा है, हड़ी तोड़कर जूटे केस में फसा दूँगी, उसे बाहरे, यह क्या, यह बुड़ी इतनी वाइलेंट कैसे हो रही है, वो निर्भया केस की बात कर रही है, मेरी बीवी मुझे जान से मार डालेगी, मनाक यहां फिर भी लेकर आया और अभी भागने की बात कर रहे है, तो आप क्या करे, अरे देख तू नहीं रहे, अरे पापरे, यहां पर आ ग अरे मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ यार, वो बुढ़िया निर्भया केस की बात कर रही है, मधू कह रही है कि उसका मामा चमडी उधेर देगा, अरे मान जाना, मान गया, मान गया, तू रात में आकर जो करना होगा उखर लेना, अरे अच्छी अच्छी साडिया है, वाओ, कितनी जादा अच्छी साड़ी है ये, मधू, ये मुझ पर कैसी लगेगी, मेरे हिसाब से तुम पर अच्छी नहीं लगेगी, दादी जी, इस साड़ी का मैचिंग ब्लाउज है मेरे पास, वैसे इस साड़ी का कलर मेरे पैंट से बिलकुल मैच हो रहा है, हाँ, अर अरे मेरी बेटी मुझे यादा रहे है, अरे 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 आइस का टुकडा ले आओ यार, पूरी दुकान गरम हो गई, थोड़ी ठंधक मिल जाएगी, अप्पा अप्रे, कुछ नहीं मेरी बेटी की यादा रहे है, बैब भाई, काम हो गया, अरे सही तरह से काम करो, भाई, उस बुड़े को मारने के लिए सारा सामान चिपा कर रख दिया है, सब आसानी से हो जाएगा, भाई, शिवा आ रहा है, आ भाई, आ रहा है, फूर लेकर आ, इस तरफ जो, अरे क्या कर रहा है तू, ठीक से काम करना, भाई, मैंने कहा था न, शादी में बहुत सारे नए नए लोग रहेंगे, सब बड़े साब करिष्टतार है, जा, ठीक है भाई, ए रसगुलाब, इतने फूल कापी नहीं होगे, और फूल लेकिया, मुझे काम बता रहे, अभी बताता हूँ, बुलाब का फूल या कमाल का फूल, गेंदे का फूल या चमेली का फूल, मोंगरे का फूल या सुरज मुखी का फूल, तेरी तो दूल क्या रसगुला, शुर्य मुखी का फूल चादी में लगता है, क्या बेवडे, नालायक, भाई में तरी आगया हाँ जोडता हूँ, तुझे बुला के गलती कर दी, आप चल निकले हैं अजी है, अब आप तेरी तो, गलापुरा सोख रहे सेनियर, बैली डांसर की तरह, एकदम मस्था यार, बैली डांसर मतलब, अरे बैवको, अरबियन जल पर ही लग रही है, मक्खन की तरह, मस्था यार, अरे वा, इसको देखकर दिल धगधग करने लगा, हे एंडरी, मदू, अच्छा, तो इतनी फ्रेश कैसे हैं, बॉइफ्रेंड नहीं है, आप कौन है, इतने होट लग रहे हैं, चलो दीदी के पास चलते हैं, हे होटी, यह नौटी, अगर इन लाइप में मिले तो वराइटी, अबे ओ, यह क्या है, आखरी मिनेट में बुलेट ट्रेंड मिस होगी, ऐसे चेरा बनाए, फर लड़कियां ऐसी होती है, वो उसको लेकर अंदर चली गई, जैलसी यार, जैलसी, मधू को, किसलिए, अरे इसको बताऊंगा, तो इसको समझ में नहीं आएगा, यह ट्यूब लाइट से ज्यादा, स्ट्रीट लाइट से कम है, तू इधर आ रहे, तुझे समझाता हूँ, इधर आ, बैट, बैट, बैट जा, बैट जा बे, अरे, जैलसी लड़कियो क्या करते हूँ, अरे भाई लाइट लगी की नहीं, अब फूल कहा है, अरे क्या बात है, बहुत बढ़िया, क्या नाच रहा हूँ, अरे बागे, आंड्री, बढ़िया, बढ़िया, क्या हूँ अरे इतने उसल क्यों रहा है मदू को बुरा नहीं लगेगा गैलसी लिट्स टू लव यार इधार ये एंड्री को चेड़ेगा न तो मदू का लव लव उचल कर पाहर निकलेगा इतने फिल्में देखता है अक्षल नहीं आते हैं मदू को अगर इस बारे में पता चलना तो हमारा सारा प्लान फेल हो जाएगा पता तो चल गया लेकिन ऐसे पता चलना तो किसी फिल्म में ही नहीं है क्यों भाई लेट क्यों आए लड़किया होंगी इसलिए गेट अब बदल लिया बागी के सब कहा है वहाँ पर बोल रहे भाई काम हो गया पूरा अरे मैंने कहा था ना अरे देख लिया वाँ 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 साडी ने तो फाड दिया भाई अहां बिल्कुल फाट गई क्या कहा पागल कहें की फाड दिया मतलब एकदम लाजवाब लग रही हो ओ थैंक यू वैसे वाट इस दा मीनिंग आफ पगली क इसका मतलब होती है सुंदर लड़की थैंक यू तुमने भी भाड़ दिया पागले कहीं के अहां मतों सुना तो नहीं है ठीक है चलो चलते हैं लिप्स्टिक का शेड तो बढ़िया है मुझे जला होगे अरे बापरे ये तो जबर्दस्त आइटम लगते है यार कौन है ये ये मेरी है अर्य वाह उसकी कमर हिल रही है देखो शुपर सीनियर उसको पुरी नजर से मत देख बख रहे हैं वो तेरी बहन है नहीं नहीं वो चख्का है पक्का है राज्या बागो यह सचमे हाइट अ क्या चांस दिया है अब देखना तुम ये जो सीता है ना अब उस रा आधि रात को अपना जलबा दिखाएगी यह सब्सक्राइब बढ़ा है अधिराइब लड़कों को मज़ा आएगा ना वाट देखा ना अच्छा डालिंग साडी इसे नहीं पहनते हैं एसे लिखकर ऐसे इसे अंदर घुसाना चाहिए साडी हमश्या नाभी नीचे पहननी चा सब्सक्राइब तो फॉस्ट कॉन सा है मेरे भी साड़ी फिसल रही है ठीक कर दो ना चोड़ मुझे नहीं चोड़ोंगी उसके पास ऐसा क्या है जो मेरे पास नहीं है यह लोग अचानक से कहां गाइब हो गए हां राजा कहां हो वहाँ पर हमेशा मेरे पीछे क्यों पड़ी रहती है यार एक टिकट में इतने लोगों को फिल्म कैसे दिखाऊंगी मैं आइडिया दर्वाजा बन करती हूं अब हमारी जिंदिके में सिर्फ अंधेरा है रॉष्णी लाने वाला कोई नहीं है क्या आप लोगों के लिए मैं रॉष्णी ही तो लाई हूं आइडिया एक तामें बल है सबके सब एक साथ कूद पड़ते हैं हमें तेरी जातका वो हमारा गैंग रेप कर देगी उसे सबग सिखाते चल रेड़ी वन टो थ्री मैं लाइट बन करती हूं का करेंगी मैं पकड़ा गया तो मेरा काम करेंगी कहां जा रहे हो मेरी बात तो सुनो अरे आओ ना इतनी जल्दी क्या है आओ ना अब तो बहुत समय है अंदर आओ ना इतनी जल्दी भी क्या है बाहर जाने की आजाओ अरे आओ ना तुम्हें तो दम ही नहीं है मुझे मज़ा ही नहीं आया लाइट बन करो ना नहीं यार यह मुझे कच्छा निकल जाएगी अरे सूपर सीनिर ऐसे क्यों खड़े हो अरे मेरी पैंट चिची अंडर्वियर भी उतार कर ले गई तुम्हें चैड़ी मेरे पास है अरे मेरी मां अंडर्वियर दे दे तेरे पैर पढ़ता हो मेरी बीवी अगर इसको पता चलेगा तो मेरी क्लास ले लेगी मैं भागता हूँ अरे शर्ट है मेरी इस शर्ट को लेकर ऐसा लगता है जैसे की इस शर्ट के अंदर तुम्हीं हो राजा हो राजा जब से आई हो तब से देख रहा हूं उस पर तुम कुछ सादा ही ध्यान दे रही हो अगर साहब को पता चला तू भाईया राओ उसे पसंद है राओ भी बहुत अच्छा लड़का है मैं जिसे पसंद करती हूँ आप उससे मेरी शादी करवा रहे हैं किसी तरह से मामा को मना कर इसकी शादी भी उसे करवा दीजे आप और मामा जब मान जाएंगे तब वो इस बारे में राओ को बता देगी अब तक कुछ नहीं बताया है भाईया हमने मना कर दिया तो मैं उसको पसंद करती हूँ ये बात राओ को पूरी जिंदगी नहीं बताऊंगी हाँ बोलिए सर फोटो भेज दी है मैंने कितने पुलीस वालो को भेज़ेगा मुझे नहीं पता है राओ की पूरी कहानी और उसके कुंडली चाहिए मुझे जरूर बाई हमने जो भी हत्यार चुपाए थे वो सब के सब खार को लगता है शिवा को पता चल गया है अगर पकड़े गए तो जीते जी गला काट देगा वह हमारा मैं जा रहा हूँ जी बाई शिव मार देगा इस बात से डर रहे हो गया इसी डर से आपके अपने भी आपको छोड़ कर चले गए और अगर आपने बड़े साहब को मार दिया न तो शिवा आपको छोड़ेगा क्या चाचा इस गाओं के लोग आपको और आपके लोगों को जीने देंगे वैसे भी सब खत्म होने के बाद आप क्या हासिल कर लोगे जब तक जिन्दा हो तब तक कहीं छिप कर जीने के अलावा सच है की नहीं बूलिये ना चाचा वैसे भी मरने और मारने से समस्या खत्म नहीं होती है कभी जब हम बदलेंगे तब खत्म होता है वैसे भी पॉलिटिक्स में आगे बढ़ने के लिए मारने की जरूत पड़ती है इंसानों को इंसान बन कर जीतो इतना काफी है टेंचन मतलो चाचा शिव को वेपन्स नाम इले इसलिए छिपाने वाले हम ही है उसको अब तक कुछ भी पता नहीं है अगर अब भी आपको लगता है कि आप ही सही हो तो आपकी मरजी मैं बीच में बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा और अगर लगता है कि आप गलत हो तो आप बड़े साब से माफी मांग लीजिए उनको मारने की बजाए जो हासिल करना चाहते हो वो आपको जरूर मिलेगा मुझ पर भरोसा करो चाचा जाओ चाचा बारोसा के लुक जुटता बड़ी जे er बारोसा के दो के ώर्ण पार के लुटता ह। बारी ज्ुटता ह। मुझे माफ कर दीजिव ना गबा तुम बदल गए अच्छा है मुझे बहुत खुशी हो रही है ए विश्वा वो जादात के कागजात लेकर आओ जाओ जल्दी लाओ इसी बदलाओ का मैं इंतजार कर रहा था मुझे बहुत खुशी हो रही पापा पापा हां हां चलो जाला चलो जालो सबाइधे दार थाना हो सच में हां हां सच में अहां राओ के पेरेंट्स के बारे में पता लगवाया, बहुत ही अच्छे लोग हैं वो, वो लोग तुम्हें पसंद करते हैं, ये भी पता चलाया, मुझे भी राओ बहुत पसंद आया, ये शादी हो जाने के बाद, साहब एक प्रोजेक्ट के चक्कर में दिल्ली जा रहे हैं, त और राओ आपने के बाद मैं उन्हें मना लूँगा, तुम्हारी शादी करवाने की समयदारी मेरी है, भाईया, थांक यू भाईया, थांक यू, थांक यू, थांक यू, सो मुच भाईया, वी, और काभी मसे जार हैं, अरे, कैसे अच्छे बादा, एजोड़ी ये बहुत जानी है? एए जाना एए जा पे मैंने का गाते वो तो जो जी आप गाते है बिटा वर वदू के लिए वर्माला लेकर आओ बिटा ठीक है अरे जीजा जी फोन पर ज्यादा बात पत कीजिए अभी अभी शादी हुई है मैटर काम नहीं करेंगा अरे अरे मैटर मतलब ब्रेन ब्रेन सबच्चे से हो रहा है ना ए तुम्हें एक बात बताओं क्या है अभी नहीं बात में बताती हूं भाई बाम नहीं भटा भाई बाम नहीं भटा बाम नहीं भटा बड़े साहब को दिली के हवाई जाहद में बिठाकर लॉटने तक ये बाम किसने लगाया है मुझे पता चलना चाहिए हलो फ्रेंज आप सभी को अर्ली मॉर्निंग फाइफ ओ क्लॉक अठना पड़ेगा एक ब्यूटिफुल लेक के पास लेकर जाओंगी ओके अर्ली मॉर्निंग रात को तो मुझे बहुत काम है मधू के दिल में जलेसी बढ़ाने के लिए मैं तुमसे ग्लोज हुआ था आइम सो सॉरी मधू कॉंग्रेट्स शादी फिक्स हो गई ना मेरी शादी किसने बोला तुम्हारे मामा ने कोई रिष्टा फिक्स किया है तुम्हारे भहिया ने बताया मुझे ओ सॉरी लगता है तुम्हें बताया नहीं सॉरी सॉरी अब तेरे मुस्कान गायब हो जाएगी बेटा सच बात है भहिया ने मुझे भी बताया तुम टेंशन लोगी इसलिए उन्होंने बताने से मना किया कॉंफरेंस कॉल करती हूं उनसे बात कर लो ठीक है बड़े सापने अगर एक बार फिक्स कर लिया तो वो फैसला बदल नहीं सकता है तुम्हें पता है फिर भी मैं इस गाहों को इन खेतों को देखकर तुम्हारे मामा जी को वाकई हाज जुढने का मन करता है मेरा उनकी तरह बनने की खुशिश करने वाले तुम्हारे भाईयों को सबको तुम्हें कल इन सबको छोड़ कर जाना होगा जाना ही पड़ेगा मद्धू बचपन से जो मैंने थाना है वो मैंने हमेशा पुरा किया तो पापआ से डाट नहीं खानिए इसलिए मैंने बचपन में थान दिया था हमेशा जीतता हалु появ है जीता हरा हूं कॉलेज में अफूर रहने की कोईश दे वह पूरा ऐखिश कैंपस इंटेव्यू में टॉप कमपणी में सेलेक्ट होने की इच्छा थी, वहाँ भी जीत गया, लगता था तुम ही मेरी जिन्दगी हो, लेकिन यहाँ पर मैं हारा है जीता, यह समझ में नहीं आ रहा है, लाइफ में फॉर्स्ट टाइम तुम से प्यार हुआ है, इतना कि टोटली, कमप्लेटली, मैडली, प्लीज अब बस भी करो, प्लीज, सिच्छेशन समझ में नहीं आ रही है क्या, इसमें चीत और हार क्या है, बात वो नहीं है मधू, मैं जो बोल रहे हूँ वो सुनो, लाइफ में सब कुछ हमारे मन मुताबिक नहीं होता, कई बार हमें पासिंग क्लाउट समझो, बस, कल्यां से जाते समय, मुझसे मिलने की कोशिश मत करना, बाई, बाई फोरेवर अरे, क्या हुआ मैं बागल हो रहा हूँ यार, मधू जब भी नाजवाब दिये चली गई थी, तो कभी ना कभी हाँ बोलेगी इस बात की उम्मिद थी, लेकिन आज तो वो भी खतम हो, इस गाउन, इस गाउन फोरेवर अब मैं क्या करूँ यार, कुछ तो बोलो ना भाई मुझे बहुत दर्द हो रहा है मुझे मधू चाहिए, बोचाहिए बस मामबाजी के खिलाफ मैं नहीं जा सकती, आपको प्राइए, आपको प्राइए, आपको प्राइए मुझे मतलए अब मुझे, अब मुझे मुझे, नहीं हुए मतलब उसनी जो कुछ भी हुआ था उसका बदला आज ले रहे हो ना हमसे हमें क्या समझ रखा है इतना कुछ होने के बाद हम चायन की नीन सोते रहेंगे क्या जब दंडा पड़ेगा ना तो जो किया है सब बाहर आजाएगा पुलिस से बंगा लेता है बदमाश नहीं का चल ठारे में चल सारी सच्चाय खुद बखुद रुखलेगा अपना काम हो गया बाई बाई पован के फूर भोत लग रहा हूं लेकिन उनका फ्वहफ्वो स्वह और आ हो созд पास गया तलाप के पास घए था अधा प्वाँ साथ बात पिल्लीались हुआ क्या इसलिए पुलिस वाले ले गाए उसे राओ को कि बढ़े साप की बांजी को कोई ले गया क्या ले गया है। है है ७ुच्छ…… आखुस्ट , मदु ? एंवald कररी है किसे बात कर रही है कर दो , भात बात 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 कर दो और यह जो जाए इस से पहले जब में रूम में आया था तो फोन यही पर गर गया था भाई यह कोली तेरे भेजे में उतारने में सिर्फ एक सेकंड लगेगा मैं तुझे ना मारू इसलिए भवान से प्राप्त ना कर दोबारा फोन करने की कोशिश समत करना मैं तो जान से मार दूँगा चला एक कमीने तू कौन है मुझे नहीं पता कैसा दिखता है नहीं पता तो इस वक्त कहां ये भी नहीं पता लेकिन मैं मधुग को पागलपन की हद तक प्यार करता हूँ आउंगा तेरे सामने आउंगा और तेरे सामने आने के एक सिकंड बात कमीने बचेगा सिर्फ एक इंसान वो तू हो सकता है या फिर मैं हो सकता हूँ आज़ा देता हूँ कहां जा रहा है तू यार वो लग तुझे मारना चाहते हैं अगर तेरा ओप्रेशन नहीं हुआ तो तू अंधा हो जाएगा ऐसा डॉक्टर ने कहा है मधु को किसी तरह बचाना ही होगा उसे बचाने के लिए तुझे जिन्दा रहना होगा भले ही मैं अंधाई क्यों ना हो जाओ लेकिन मधु को बचा करी रहूँगा तू जिससे प्यार ने करता है रिस्क क्यों ले रहा है इतना मैं उसे प्यार करता हूँ यार वो मुझे प्यार करती है नहीं ये उसकी मर्जी है लेकिन अगर उसे मैं इस वक्तर में छोड़ कर पीट दीखा कर भागया तो इसका दुख मुझे जिन्दगी भर मेरे दिल में सुई की तरह चुपता रहेगा अब ही मैं अपने लिए तुम्हारी जान खत्र में नहीं डाल सकता हूँ तुम लोग चले जाओ अच्छा सुन हम भी तेरे दोस्त हैं साथ जीएंगे साथ मरेंगे तू अकले नहीं जाएगा चल मधु और बाकी के लोग जिस लेक में लापत हुए है वहाँ चलते हैं शायद कोई क्लू मिल जाए यह सब क्या है बिटा इतनी जोट कैसे लगी जब फोन पर बता चला मेरी जान ही निकल गई मैं माही हुँ तो मान जाओगी पर आसपास की लोग मानेंगे क्या अचा दूसरों को चोड़ तुझे लगता है तेरे पापा मान जाएंगे उन्हें तो बस तेरे गलती करने का इंतिजान रहता है उन्हें ये पता चलेगा तो वह चुप रहेंगे तुझे घर के अंदर नहीं आने देंगे आजा पापा को किसी भी हालत में इस बारे में पता मत लगने दे रहा क्या? पूरी लाइफ आपको डाटने का मौका नहीं देना ये सोचा था मैंने अब डाटिये पापा पेरेंट्स अपने बच्चे को डाटते हैं वो उसे दुख देने के लिए नहीं ताकि उसे भविश्य में कभी दुख ना हो मैं हमेशा चाहता था कि तुम्हें जिंदगी बर मेरी डाट ना सुनने पड़े पर इसमें तुम्हारी गलती नहीं है मैं जानता हुए जाओ राज यहाँ टायर के निशान है लगता है मधू को इसी रास्ते ले गए होंगे मधू का फोन मिल गया लगता है चार्जिंग खत्म हो गई है बाओर बैंक दे चार्जिंग खत्ता है मतलब गैलरी में कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा देख हमने बुलाया तब आये नहीं रगता है अभी हमें डराने के लिए आ रहे हो साइलिंट रहो देखो अरे मुझे गाड़ी से टक्कर मारने वाला यही है अरे इसको मैंने कई और भी देखा है कहां देखा होगा है शादी में किसी से बात करते हुए देखा अगर यह बात में बड़े साब को बताऊंगा तो मधू को ढूणने में आसानी होगी अच्छा इंगेज आ रहा है यार तो जल्दी से शिव को फोन करो ना वदू परिस आज़ी बागो चल्दी रुक जलो रुक जा वह पुलिस वाला तुझे मानना क्यों चाहता है वह मुझे क्यों मानना चाहता है यह जानने मधू को बचाना बहुत जरूरी है मेरे लिए चलो थोड़ा सा मिस हो गया लेकिन मैं उसे छोड़ूंगा नहीं मधू ने जिस फोन से फोन किया था मैं उस पर ट्राय करता हूँ हाँ तुम जाकर बाइक लेकर आशा हाँ चलो यहां इतना सब कुछ हो गया मुझे फोन क्यों नहीं किया मैंने सुचा था कि आपके लौटने तक सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूँगा यह काप्लियत दिखाने का समय नहीं है मदू का कुछ हो गया था बड़े साब अभी अभी मदू का फोन आया था उठाने से पहले कट गया उसे कुछ नहीं हुआ है आप टेंशन मत लीजिए सारे चेकपुस्ट को अलर्ड कर दिया है वो इस सिंगनस को भी ट्रेक कर रहे है अगर राओ मिल गया तो मदू भी मिल जाएगी उस राओ का इससे कोई संबंध नहीं है हाँ बड़े साब वो दुनों एक दूसरे को पसंद करते हैं आपके लौट के आने पे मैं आपको बताने वाला था लेकिन तब तक जितने आदमी जाहो लेकर जाहो लेकिन कल सुबह तक मदू घर पर होने चाहिए सेम टैर का निशान गाड़ी इसी तरफ गई है इस तरफ सब क्लियर है साइट बोलों मोटर साइकल से उस तरह भाग रहा है पकड़ा उन्हें भाई राओ और इसके साथ ही रिडडी पालम की तरफ जा रहे हैं अगर पकड़े गए तो क्या करना है बड़े साब के पास लेकिया हो फोन फोन बहाई प्लीस सुनिये बहाई यह यह मेरी हैं मैं नहीं का प्लीस भाया वो फोन फोन यह वाला क्या वो नहीं यह नहीं चाहिए अरे फोन यह भी नहीं चाहिए क्या वही भाईया प्लीज दो नहीं प्लीज प्लीज जल्दी नीचे इसके क्या करोगी टार का निछान यह से खतम हो गया अब क्या करें हम गाड़ी पक्का राइट साइड में गई हो गाड़ी पक्का राइट साइड में गई हो गाड़ी पक्का राइट साइड में गई हो गाड़ी पक्का राइट साइड में गई होगी बसे कितनी दूर हो कहां तक जाएगी वो सहाब उस राव का इंकाउंटर करने के बाद ही मिलूँगा सहाब चल हालो मदू मदू कहा हो मदू कुछ स्कूरा मूदू कुछ पताने चल रहा मुछे बहुत मार रहे है तerson पोन आएका तो मुझे मार देनी के धमिए भ़ाइख उम्हें कुछ नहीं होगा म chef नहीं हो मले गिए एक रहा हु आली मॉनिंग लेक के पास जहने की बात वहां के विज्वल रिकॉर्ड करते समय पीछे से कोई साउंड सुनाई दिया हमें लगा कि तुम लोग हो अचाना किसी ने रुमाल से मुढख दिया मैं बेहोशो कर गिर गई अभी तुम कहा हो, छोटा सा क्लू दे सकती हो मुझे गाड़ी में लेकर जाने वाले कुछ तेर के बाद गाड़ी की साउंड सुनाई दिया वहिकल की साउंड थी शूट पर आ गया था शायद कोई कोई आ रहा है हाँ जल्दी बताऊ ना डोर खोल रहा है कि किससे बात कर रहे हैं तो कौन है तो हाँ पर ना की बाद आधा बना का छोड़ दिया गया फेल्डिंग में क्या हुआ यार जिसे शूट किया वह मधू नहीं है मधू को कुछ नहीं हुआ है मधू क्या हुआ हुआ है मैंने कहा ना मधू कुछ नहीं हुआ है वह बाइक वाले लड़की किदर गए तरफ सार अलो कंट्रोल रूम वह राव का बैच रेड़ी पालम की तरफ गया है सारे चेक पोस्ट को एलट करतो पोरी डप और सेंडल कहा है पता लगाओ उन दोनों पर डाउट है मुझे उसी काम में लगा हूँ बले साब उस वक्त वो आपको मारना चाहता था अब वो बधू को उठा की ले गया और राव को भसा दिया है हमारे आसपास ही कोई है जो हमें दोखा दे रहा है जब तक मैं लॉट के नाओं किसी पे भरोसा मत करना मुझे कुछ नहीं होगा तू बस अपना खयाल लग इस समय तू का है राव रेडडी पालम की ओर गया है ऐसी खबर मिली है मधू के बारे में उसे कुछ पता चला है मुझे ऐसा डाउट है मैं भी उस्सी तरफ जा रहा हूँ बड़े साहब आप अपना ख्याल रखिएगा ठीक है एक काम नहीं होता तिरसे पेकार का आदमी तूने किसी से बात की थी ना किससे बात की थी बताओ किससे की थी बात जल्दी बताओ अगस्ट अगस्ट इसी ने तुम्हे फोन दिया था ना इसी ने दिया था ना इसी ने दिया था ना इसी ने दिया था ना अगर दोबारा किसी से फोन पर बात की तो इसी तरह से मरेगी तु एक बात याद रख ले अगर दुबारा फोन किया इसी तरह से मार दूंगा याद मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ कि बताय बिना लगता है मर जाओंगी मैं सच में तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मैं तुमें कैसे बता हूँ कैसे बताओ है अब किस तरफ जाना है अरे जब मैंने मदू से फोन पर बात के थी तो दूर से कुछ साउंड सुना ही दिया था कैसा साउंड था वो कैसा साउंड था अजान मजीद मदू को जहां चिपाया वहां पर पास में मजीद है शादी में बीना फिंगर के आदमी से बात करने वाला संदिल है मदू को उठाने वालो और फोन पर बात करने वाला तमिल है मतलब सब संदिल ने किया है यह भगवान भाई राज उसी तरफ आ रहा है हम उसे ऐसा स्ट्रोक देंगे कि उसे बहुत बड़ा जटका लगेगा तो उसे मार देना ठीक है भाई अरे मज़िन में लाट स्पिकर है यार तो इसके आसपस आधी बनाकर छोड़ दी गई बिल्डिंग होनी चाहिए हाँ अरे इतनी सारी बिल्डिंग्स में कौन सी होगी यार जाकर देखते हैं चलो हाँ तो उस तारब ढूण लें हाँ हाँ चीक हाँ आज़ा आज़ा बदू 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 किसे हम परब Chapter 25 उनके सी किपिते हैं कि तरो चाहिं वाओ कि अभ्य कोुझी है कि जड़ कि झाओ कि इमत भी प्योर कॉर्ड बढ़ कि जड़की कि ऑग вес दो अँश भौइँγά अँश कर दो हर अपšत vita हरब भाक उपःFr 않는 हर हर लगक प्रत्रत्रत्रत्त हिए लाक ना छिप कर दो हुप बादा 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 अार तुर सुप मैं धी ऍार він बादू! बादू! हरे तुजह कुछ भी नी नियुक युळ ए तु थीका ना? अफ युुड área युड Dust मेनन ने युदा युदा में युड अगा थागा फैड यहां मुदा। युड युड की तू है ये सब करके तू यहां क्यों आया है मैंने कुछ नहीं किया है मैं बस राज से गुस्सा था इसलिए उसके अरेस्ट होने पर खुश हुआ फिर मुझे रियलाइज हुआ कि हमारा जगड़ा सिर्फ कॉलिस तक था बहार आने के बाद तो हम फ्रेंड्स है तब ही से मैं तुम लोगों के मदद करने की कोशिश कर रहा हूँ अगर तुने नहीं किया तो ये सब फिर किसने किया है अब भाग भाग के कितनी दूर तक जाएगा मधू और राज कहा है वो मेरे दोस्त है मैं नहीं बताऊँगा मैं नहीं बताऊँगा एए तेरे बड़े सहब को मेरे लोग और तुम्हें तुम्हारे दोस्तों के साथ तड़पा तड़पा के मारूँगा बताएगा या मरेगा नहीं बताऊँगा नहीं बताऊँगा नहीं बताऊँगा बॉम रखने के बाद जब पकड़ा गया था उसे दिन तुझे मार देना चाहिए था कभी ना कभी काम आएगा सोचकर मैंने तुझे छोड़ दिया था अब मेरा वो काम हो गया अब उपर जा राओ और मधू किस तरफ गए इस तरफ गए है भाई राओ और मधू को मार दे ठीक है भाई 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 ने ने उसका मत बारणाए ने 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 चोड़े हैं जोड़ता हुआ जोड़ता हुआ उसे चोड़ता हूं यह सब करने वाला श्यू है क्या हमारा श्यू यह सब ने मिल के किया था राओ और मधू को मौत की मूँ में धकेलने वाला शिवी है भाईया फोन पे करो भाईया अहां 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 बाईया अगस्ट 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 बाहिया बाहिया कहा हो तुम लोग लगता है मुझे और राज को मार देंगे भाहिया पहले वहां से बाहर दिखलो बाहिया बाईया एक चाही हो तुम लोग आ रहाए भाहिया यहीए हो कहा है तुम चली जाओ अमने भाही के लाए चली जाओ अए इस वाहिया बाहिया तुम रहाए एक चली जाओ बोल मुझे क्यों मारा मधुने कहा वो तुझ से शादी करेगी और मैं उसके लिए मान भी गया मैंने सुचा पड़े सहब को भी मना लूँगा लेकिन फिर भी तुने मुझसे पंगा लिया मैंने क्या किया सब उस राव ने किया है जब वो हमारे खिलाफ हुआ तभी मार देना था पर तुम्हारी भांजी की वज़े से हम खामोश थे वो उसे पसंद करती है ऐसा उसने सिर्फ शिफ को बताया था अगर उसको ऐसा कुछ होता तो सीधा शिफ पर शिफ पर शक जाता उसके उपर शक नहीं होना चाहिए ना खून का धिबबा उसके हाथ लगना चाहिए उसको मौत के घाट उतारने वाला और आप पर हमला करने वाला आदमी मिल गया है मधू को उठा कर ले जाने के लिए कहने वाले हम लोग ही हैं वो इल्जाम राव पर लगाकर उसको पुलिस से अरस्ट करवाने वाले भी हम ही है उसको पुलिस से और हमारे लोगों से मरवाने की कोशिश करने वाले हम लोग ही है तुझे मारने के बाद उसको मैंने ही बचाया है ऐसा उस बुढ़े को भरोसा दिलाऊंगा लेकिन जिन्दा बच कर तूने मेरा पूरा प्लान बरबाद कर दिया आज यहां तेरी मौत का सिम्मेदार वो रेड़ी है ऐसा उस बुढ़े को यकीन दिलाऊंगा मैं मैंने ऐसा क्या गुना किया है यह बता कर मार दे इतना कुछ करने के बाद भी मैं नागरेड़ी को नहीं बदल पाया विश्वा पर वो काम राज ने करके दिखा दिया उसको यही नहीं विश्वा जब मैं मधू से मिलने वायजग गया था तब वहां देखा था हमारे जंगम पहली में भी उसको देखा था उस राव में कोई तो जादू है मुझे वो बहुत पसंद आया मधू और राव एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं विश्वा उन दोनों की शादी करवा देते ये बात सुनकर मुझे बहुत खुशी होई लेकिन उसके बाद उस बड़े ने जो बोला वो सुनकर मेरा खूद गाल उठा शादी होने के बाद राज को गाउं में रहने के लिए मना लूँगा मेरे बाद राज ही इन गाउंवालों की उम्मीद होगा तो फिर हमारे शिवका क्या होगा बड़ी साब जनता की सिवा करने वालों का खून गरम नहीं होना चाहिए बलकि उसको दिमाग से काम लेना चाहिए वो उसके पास नहीं है लाजनिती में वो काम नहीं आएगा इसलिए मेरी जादा शिव को और मेरी जगा राज को अगर उस बुड़ी की जगे तूने ले ली तो मैं कहां जाऊंगा बचपन से लेके आज तक मैंने जिस पॉलिटिकल पावर की खौईश की है उसका क्या होगा तो कोड़ी की जायदा किसे चाहिए यहाँ पे MLA या फिर MP बन जाऊंगा तो इससे सो गुना सादा कमाऊंगा जरूरत पूरी होने के बाद उस पुड़ी को भी काट डालूंगा पावर में जो मज़ा आता है उसके लिए मां क्या बाप क्या बेहन क्या और भाई क्या और उस पावर को पाने के लिए बीच में जो भी आएगा मैं उसे फार डालूंगा गाहों की भलाही में मैंने कोई आच नहीं आने दी पर मेरी परवरिश में हाँ चा गई वो हो मैं देख रहा हूँ इससे ज्यादा मैं दुखी नहीं हो सकता अब तक मैं तेरी मार सहता रहा क्योंकि तू मधो का भाई है सिर्फ उसे एक रिस्पेट की वजह से अगर भाई को मारने की कोशिश करेगा तो कोई भाई कोई रिष्टेदार नहीं मैं किसी को भी नहीं छोटू ला हुँ रुख सट्टिए तो रिस्टिए हुँ हुँ रहुँ हुँ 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 मेरे भाईया को क्यो मारे हो छोड़ो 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 यह सब करने वाला मैं ही हूँ वह कि भाईया कि मुझे युकिन नहीं होरा भाईया यह मेरे बाईया भाल में गया तेरा सेंटिमेट मेरे सामने से दूर हो जा मैं ने कहा न आ एक तुम मतू का भाईया इसले कुछ नहीं करपा रहा हो मैं तरह बस दो मिनिट के लिए सोच यहां जो हुआ किसी को नहीं बताऊंगा किसी को भी नहीं जानवरों की तरह नहीं इंसानों की तरह सोच सुदर्जा बदो अगुए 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 मदूए अगुए तुम्हा गई नहीं तुम्हें नहीं तुम्हें वेद्च नहीं होगा मेरे बच्चा लिया तुम्हें तुम्हे कुछ नहीं होगा भी मदू यह मदू अगुस्ट तुम्हेक बता हुआ नहीं कुछ नहीं होगा बहले चलो अस्पताल चलते मैं तरे बीच में आरा हूँ ना मुझे मार दे लेकिन मदू को छोड दे फ्रीज मुझे मार दे तुम्हें अगर शू को नहीं मारा होता तो वो इन दोनों को जरूर मार देता तुम्हें बहुत अच्छा काम किया अस्पी मुझे एक बात बहुत पसंद आई है मेरे लिए उसने अपने प्यार को त्याग दिया बहुत तकलीफ सही और मधू को मेरी बहु बना कर लेकर आया अरे बेटा हो तो ऐसा हो पापा ये ना थोड़ा जादा हो गया भाया ने जिससे प्यार जिससे शादे की मधै सब को है और तुमको भी powdery कबड़ी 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 बापरे फून पर अकर ज्यादा बात करोगे तो मैटर काम नहीं करेगा पता है ना तुम्हें अगर तुम्हें कुछ हो गया तुमको पता है आओ बताता हूं अगरण करेंगें सब्सक्राइबियामाइथ कुलत अबनार अश्लक करेंगा रजा ना रख वंगए कर अधनार के UMुल bestenे बिण्पर अव्ल्या की नहीं ल सिन झाल झाल